Hello everyone, welcome to RARA. दोस्तों, आज मैं आपको top 15 nude pink lipsticks दिखा रही हूँ जिन्हें आप रोज़ाना में इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये एक ऐसे शेड होते हैं जिनको रोज़ाना में किसी भी स्किन टोन पर बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, बहुत खिलते हैं, कभी भी आप इन्हें वियर कर सकते हैं। और ये आप अच्छे डिस्काउंट्स पे नायका, पर्पल, अमेज़ॉन या फिर मिंत्रा से परचेज़ कर सकते हैं। और एक और बात बता दूं कि इन लिपस्टिक्स पर अच्छे डिस्काउंट चलते हैं, तो आप ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं से भी इन्हें ले सकते हैं। और सबसे पहले मैं आपको दिखा रही हूँ एलेटीन का lip crayon zero three mauve shot, और ये ऐसा पिंक कलर है जो बहुत ही प्रिटी लगता है किसी भी स्किन टोन पर, fair to medium to dusky किसी भी स्किन टोन पर ये बहुत खिलता है। और ये सारे शेड ही रोज़ाना में इस्तेमाल किए जाने वाले शेड हैं। ऑफिस गोइंग गर्ल्स के लिए या कॉलेज गोइंग गर्ल्स के लिए, किसी के लिए भी ये लिपस्टिक्स बिल्कुल परफेक्ट हैं। अगला है एन वाई बे का मेल्ट मैट शेड है थर्टी थ्री, और ये है बहुत ही प्यारा सा शेड। और यहाँ आप देख सकते हैं ये बहुत बहुत ज़्यादा खूबसूरत शेड है। और इस तरीके के लिप शेड जब आप लगाते हैं तो आपका फेस अलग ही दिखता है। दूसरा भी एन वाई बे का न्यूड से चीज़ थर्टी फोर शेड नेम है, और ये भी लिप क्रेयॉन है एन वाई बे का, और ये हंड्रेड रुपीज़ के अंडर आ जाते हैं बहुत अच्छे डिस्काउंट पे, तो ये और कम में पड़ जाते हैं। तो आप देख सकते हैं कितने प्यारे लिप कलर्स हैं और काफ़ी टिकते हैं। अगला क्लिनिक का फोर्टीन प्लम पॉप शेड है, कलर पॉप लिपस्टिक, और आप यहाँ देख सकते हैं ये मिनी लिपस्टिक है इसकी, और इसका बड़ा साइज़ थोड़ा एक्सपेंसिव आता है, आई थिंक दो हज़ार रुपये के लगभग लगभग आता है, तो आप ध्यान रखिएगा। अगली है लैक्मे एब्सोल्यूट की करीना कपूर खान से ब्लशिंग टेम्परेस, और ये शेड बहुत प्यारा न्यूड कलर है, लेकिन इसका पिगमेंटेशन थोड़ा सा कम है, बट लिप्स पे आप फिंगर से अप्लाई करोगे तो बहुत ही शीक लगता है। और आप देख सकते हैं कलर कितना प्यारा है। नेक्स्ट है ts Cosmetics का रोज़ मिल्क, और ये चार सौ रुपये की लिपस्टिक आती है, लेकिन ये बहुत बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड है और ये ट्रांसफ़र तो होती है लिपस्टिक, लेकिन पिगमेंटेशन अच्छा है इसलिए टिकती भी हैं। Lakme nine to five natural का ये सामल सालमन पिंक जो है एम पी टेन, ये शेड बहुत प्रिटी लाइट nude pink सा कलर है जो कि किसी भी स्किन पर कभी भी अच्छा लगेगा, और इन्हें रोज़ाना ही नहीं पार्टी में भी वियर किया जा सकता है। आप पास से देख सकते हो। मसाबा बाय नायका का जो शेड है बज़ किल, ये बहुत प्यारा है और इसका प्राइस 500 के अंडर ही आ जाता है। अच्छे डिस्काउंट पे तो ये थ्री फिफ्टी तक पड़ जाती है। और ये शेड बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत ही लग्जूरियस लिपस्टिक लुक देती है। एन वाई बे रनवे का अर्गन स्टेज वियर जो ये शेड है, ये आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत न्यूड कलर है।
और इनको ना इनमें से अगर टीनेजर भी अपने लिए लेना चाहें तो बिल्कुल ले सकते हैं। ऐसे प्यारे प्यारे शेड हैं ये सारे न्यूड पिंक कलर। अगली कलर बार की जो ये zero zero two shine lip shade है ना, ये कलेक्शन है फ्रॉम ग्लिटर मी ऑल और ये बारह सौ रुपये का पड़ता है लिपस्टिक और हाइलाइटर का कॉम्बो। लेकिन ये लिपस्टिक बहुत अच्छी है। लैक्मे नाइन टू फाइव की रोज़ी संडे एम पी सेवन जो है प्राइमर प्लस मैट लिपस्टिक, ये तो मोस्ट फेवरेट है ऑलमोस्ट हर किसी की। और ये बहुत ही प्यारा सा न्यूड पिंक कलर है और लिप्स पे बहुत अच्छा आता है। और इन लिपस्टिक्स को अगर आप ब्रश की सहायता से लिप्स पे लगाओगे ना तो और भी ज़्यादा खूबसूरत लगती हैं। नायका की ये मिनी मैट लिपस्टिक है ज़ीरो फोर एम और इसका शेड बहुत प्यारा सॉफ्ट पिंक कलर है और इसके ना दो से तीन कोट लिप्स पे बहुत अच्छे लगते हैं। तो यह ये आप देख सकते हैं Lakme nine to five natural की nude pink N P eight और ये कितनी प्यारी लिपस्टिक है। और न्यूड पिंक जो है ये ब्राउनिश पिंकिश न्यूड का मिक्सचर है, तो ये बहुत सॉफ्ट पिंक लिप्स पे दिखता है और बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है दोस्तों। इसके अलावा मैं आपको दिखा दूँ, अगली भी Lakme nine to five natural lipstick है, आ, ये है पिंक एंड इस लिपस्टिक को आप यहाँ पर देख सकते हो कितनी ज़्यादा ये प्यारी लग रही है। और इसका जो कलर है हल्का सा डार्क थोड़ा दिखता है, लेकिन आप इसे फिंगर से लेकर के लगाइएगा। ये भी रोज़ाना में इस्तेमाल होने वाली लिपस्टिक है। अगली है Nykaa molten matte lipstick Blair zero three और ये लिपस्टिक बहुत ज़्यादा प्यारी है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये कितनी प्रिटी लग रही है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा नेचुरल टिंटेड कलर देती है। बिल्कुल लगता है आपने लिप टिंट लगाया हुआ है और बहुत ही ज़्यादा pretty lip and cheek colour है ये। तो ये सारे जो शेड्स मैं यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ, ये डे लाइट में मैंने इसलिए दिखाए हैं क्योंकि इनके इंडिविजुअल रिव्यू तो मैंने किए हैं लाइट में तो, लेकिन आपने कहा था कि मैं इन्हें डे लाइट में आपको दिखाऊँ। और ऐसे पिंक कलर है ये जो किसी भी समय आप इन्हें वियर कर लीजिए, किसी भी ड्रेस पे वियर कर लीजिए, ये हर किसी को बहुत कॉम्प्लीमेंट करते हैं। उम्मीद करती हूँ आपने रिक्वेस्ट किया था तो ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। अगर लगी हो तो वीडियो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा दोस्तों, एंड मुझे Instagram पे ज़रूर फॉलो करिएगा। और इसके अलावा मैं आपको और भी बहुत सारे ब्यूटीफुल लिप शेड्स के बारे में बताऊंगी। इन लिपस्टिक्स को आप अगर परचेज़ करना चाहते हैं तो ऑलमोस्ट जो है आपको मिल जाएंगी नायका पे, अदरवाइज़ आप अपने शहर में आउटलेट से परचेज़ कर सकते हैं, या फिर अगर आप पर्पल वाली जो लिपस्टिक है जैसे कि ny bea की लिपस्टिक जो है वो आपको पर्पल पर ही मिलेंगी, तो वो आपको पर्पल से लेनी पड़ेंगी दोस्तों, पर्पल डॉट कॉम से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। और यही लिप कलर्स को मैं अभी आपको नॉर्मल रोशनी में दिखा रही हूँ, जो कि मैं धूप में नहीं गई हूँ। यही शेड दोस्तों जब आप लिप्स पे अप्लाई कर लेते हो ना तो और ज़्यादा थोड़े से ज़्यादा पिगमेंटेड हो जाते हैं एंड साथ ही ये धूप में जाकर के थोड़े से वार्म टोन में चेंज हो जाते हैं और बहुत ही ब्राइट से दिखने लगते हैं। तो इनमें से ऐसा कौन सा पिंक कलर है जो अपने कलर को धूप में भी बहुत कम बदलता है, धूप में भी ज़्यादा चेंज नहीं होता, ये भी मैं आपको दिखाऊंगी, जिससे कि आपको बिल्कुल क्लियरली पता चल सके कि अगर आप बहुत ज़्यादा ब्राइट येलो लाइट में जा रहे हैं पार्टी में, अगर कहीं येलो लाइट है धूप जैसी, तो बिल्कुल आपकी लिपस्टिक का कलर चेंज ना हो। क्योंकि कई बार हम जो सोच कर जाते हैं कि इस लिपस्टिक में हमारे फ़ोटोग्राफ्स बहुत अच्छे आएंगे, वो कई बार रेड दिखती है, कई बार पिंक दिखती है, कई बार ब्राउन दिखती है। तो यहाँ पर बिल्कुल मैंने आपको बहुत पास से एक एक लिपस्टिक का शेड दिखाने की कोशिश की है। और ये लिपस्टिक वीडियो जो है थोड़ी इसलिए भी लंबी हो जाती है ताकि मैं एक एक चीज़ डिस्क्राइब करना चाहती हूँ। अगर आप इन्हें और ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग बनाना चाहते हैं तो बिल्कुल आप इन्हें अप्लाई करने के बाद फेस टिश्यू से थोड़ा सा पोंछ दीजिए और उस पर आप चाहें तो लूज़ पाउडर से पफ कर लीजिए, तो ये और ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग और मैट में कन्वर्ट हो जाती हैं। इस पर मैंने ट्यूटोरियल बनाया हुआ है। तो अब मैं गार्डन में आ गई हूँ, आप देखिए बाहर की रोशनी में इनका जो कलर है वो हल्का सा चेंज होने लगा है। और अगर बात करूँ मैं धूप की, तो ये देखिए धूप में ये जो लिप कलर्स हैं ना, ये किस तरीके से अपने रंग बदल रहे हैं, ये आप देख सकते हैं। और कैसे ये ब्राउनिश और कोरल शेड्स में कुछ कुछ चेंज हो गए, कुछ पिंक ही हैं, जो एक्चुअल में पिंक है वो पिंक ही है दोस्तों। तो बस अब आपको मैंने एक एक करके बता तो दिया है, अब आपकी पूरी पूरी आपकी इच्छा है कि आप कौन सी लिपस्टिक्स को लेना चाहते हैं। ये जो क्लिनिक की लिपस्टिक है इसने अपना कलर बिल्कुल नहीं चेंज किया, वो धूप में भी एज इट इज़ दिख रही थी। तो ये कमाल की बात है दोस्तों। तो बहुत ही अच्छी लिपस्टिक्स में ये चीज़ें देखने को मिलती हैं जो मैंने आपको नोटिस करने के लिए बोली। और इसी के साथ में आप यहाँ वापस से देख सकते हैं कि बिना धूप के मैं नॉर्मल लाइट में आपको दिखा रही हूँ, तो फिर से वापस ये ऐसे ही कलर्स आ गए हैं। तो धूप में एक्चुअली निकलता कौन है, बहुत ही कम निकलना होता है, बट फिर भी अगर आप येलो लाइट में पिक्चर्स क्लिक करा रहे हो या आपके पास येलो लाइट है, आपके रूम में येलो लाइट है, तो इनके कलर चेंज होएंगे ही होएंगे दोस्तों। तो बस यही मुझे कहना है। और अगर इन्हें मिक्स करके एक कलर बनाने की कोशिश करूं तो ये देखिए कितना प्यारा सा न्यूड कलर बनेगा, nude pink कलर। तो यस दोस्तों, ये परफेक्ट nude pink कलर है एवरीडे यूज़ के लिए। इन्हें ब्राइड्स भी ले सकती हैं और आ, आ, कोई भी इन्हें इस्तेमाल कर सकता है। वीडियो पसंद आई हो तो फॉलो ज़रूर करिएगा Instagram और Facebook पर। बाय।